हेलो दोस्तों, मैं सरिता चौधरी। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि दीवार पर 3D wallpaper लगाते हैं तो उसका क्या खर्चा आएगा। खर्चा निकालने के लिए मैंने इसको फाइव पॉइंट में डिवाइड किया है। फर्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, वॉल एरिया। सबसे पहले आप अपनी दीवार का एरिया निकालें। एरिया निकालने के लिए आपको अपनी दीवार की चौड़ाई और ऊंचाई को गुणा करना है। जैसे अपनी दीवार है दस फीट बाई दस फीट की, तो अपना एरिया हो गया सौ स्क्वायर फीट। सेकंड पॉइंट है रोल एरिया। एक रोल का एरिया आता है सत्तावन स्क्वायर फीट, जिसमें से लगाने के समय कुछ वेस्ट चला जाता है तो अप्रोक्स पचास स्क्वायर फीट काम आता है। अपनी दीवार सौ स्क्वायर फीट है तो इसमें हमें दो रोल की ज़रूरत पड़ेगी। थर्ड पॉइंट है रोल प्राइस। कैटलॉग का 3D wallpaper का एक रोल सात सौ रुपये का भी आता है, हज़ार का भी आता है, पंद्रह सौ का भी आता है। वो डिपेंड करता है आपकी डिजाइन और क्वालिटी पे कि आपको किस टाइप का रोल चाहिए। अगर हम बात करें कस्टमाइज वॉलपेपर की तो उसका प्राइस पैंतीस रुपये स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाता है, जो कि नब्बे स्क्वायर फीट तक भी जाता है। कस्टमाइज वॉलपेपर में आप अपनी मनपसंद की डिजाइन को बनवा सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है अपना इंस्टॉलेशन कॉस्ट। 3D wallpaper को लगाने की कॉस्ट पर रोल 300 से 400 रुपये करते हैं। वो डिपेंड करता है आप कितने रोल लगवा रहे हो। फाइव पॉइंट है टोटल कॉस्ट। जैसे अपनी वॉल का एरिया है सौ स्क्वायर फीट, इसमें हमें टू रोल की ज़रूरत पड़ेगी। एक रोल का प्राइस अप्रोक्स हम सात सौ रुपये मानते हैं, वह लगाने का चार्ज हम तीन सौ रुपये मानते हैं। तो एक रोल का टोटल चार्ज हो गया हज़ार रुपये। हमें ज़रूरत है दो रोल की, तो अपना टोटल कॉस्ट हो गया दो हज़ार। दस बाई दस की दीवार पर 3D wallpaper लगाने का टोटल कॉस्ट हो गया दो हज़ार रुपये। अगर आपको वॉलपेपर से संबंधित कुछ क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें।